Hello everyone, welcome back to another video तो आज का वीडियो थोड़ा बहुत हो सकता है, interesting लगेगा आपको क्योंकि आज मैं दिखाऊंगा Instagram influencer या फिर Instagram theme pages को use करके इंडिया से मैंने कैसे POD, मतलब POD जो campaign है वो generate किया, start किया international market में, तो मेरा क्या result रहा, कितना मैंने spend किया influencer marketing में और क्या मुझे profit हुआ भी या नहीं हुआ, सारा चीज़ बताऊंगा इस वीडियो में और इस वीडियो को मैंने laptop में edit किया तो हो सकता है, अच्छा experience हो आपका तो वैसे noise quality तो अभी भी नहीं आएगा क्योंकि बाहर बना रहा हो वीडियो आगे बरते और दिखाता हो मैं आपको, मतलब बिल्कुल scratch से दिखाता हो आपको कि कब मैंने ये campaign शुरू किया था कितना कितना पैसा मैंने दिया है, सारा चीज़े तो mobile के screen का जो यहाँ पे आपको दिखने को मिल जाएगा, right side में, left side में शायद मेरा तो इसमें आप देख सकतो, मैंने यहाँ पे जो मेरा जो design था, पुराना वाला design वो वाला design और और एक design, T-Spring में upload किया T-Spring, अगर आपको नहीं पता थो, T-Spring एक POD provider है, ऐसे और भी बहुत सारा है T-Spring, T-Public, T-Cheap, Redbubble, तो उसमें आप क्या कर सकतो, आपका design पब्लिश कर सकतो और आपका एक storefront बन जाता है, उस storefront को आप क्या कर सकतो, आप कोई page हो है आपका तो उसका जो audience है उनके साथ share कर सकतो, या फिर उसमें add चला सकतो अगर वो लोग purchase करता है, तो आपको commission मिलता है, और commission in the sense, आप margin set करते हो, कि कितना मुझे margin मिलने वाला है उसके हिसाफ से आपको जो पैसा है, वो आपके PayPal account में transfer हो जाएगा तो इसके लिए आपको वैसे कोई भी legal documentation की ज़रोत नहीं परती, बस आपको एक PayPal चाहिए और PayPal भी simple जो PayPal होता है, business की भी ज़रोत नहीं होती, simple PayPal से आप कर सकतो बस PayPal का जो name, mail ID होता है, वो डाल देना परता है आपके T-Spring में और मतलब दो मिनिट में आपका account बनके तयार हो जाता है, तो यहाँ पर जो मैंने डिजाइन यूज किया, यहाँ पर दो डिजाइन आपको दिखने को मिल रहा होगा, इन दोनों डिजाइन को यूज किया तो सबसे पहले यह बता दो, दो नीचे वाला डिजाइन है, उसमें copyright का issue आ सकता है, क्योंकि यह डिजाइन मेरा नहीं है, जब मैंने use किया, उसके बाद मुझे यह चीज पता चला, कि यह किसी और का डिजाइन है, तो इसी कारण से मैंने उस campaign को भी close कर दिया है, तो मैंने चाहते हो, तो वो पहला वाला जो campaign है मेरा वो चेक भी कर सकते हो, जिसमें मैंने मतलब सारा चीज दिखाया, मतलब करीब-करीब लाइव ही हुआ तो आभी बात करें, तो मैंने क्या किया था है, बहुत सारे ऐसे pages को, bikes related और जो car related, मतलब JDM, Japanese manufactured and design, जो car related pages, उनको मैंने टा च्रिन शॉट में, तो उस message के बाद बहुत लोगों ने मुझे reply किया, और मुझे किया था, तो तुरां तुहां पर run करना था, उसी दिन run करना था, मुझे, इसलिए मुझे वेट नहीं किया, और अच्छे से मैंने देखा नहीं कि किस से मुझे अच्छा मतलब कम पैसे में कौन मुझे दे रहा था, मैंने ऐसे ही जयो मिला, उसी को मैंने ट्राइ कर लिया, तो सबसे पहले जो मैंने डील क्लोज किया था, वो यहाँ पे आपको मैं दिखा नहीं पाऊंगा, कि वो पोश्ट अभी अविलेबल है नहीं, लेकिन इसमें मैंने सबसे ज्यादा मुझे पे करना परा, क्योंकि मैंने उसको यूरो में पे किया था, वो यूरोपेन कंट्री का था, तो यह होने के बाद, एक पुरा 24 गंटे का पोश्ट था, 24 गंटे के बाद, जब मैंने देखा, टी स्पिंग में में मेरे खोल के, तो मेरा कोई भी सेल जनरेट नहीं मैंने कहा कि नहीं, जो पेसा है, 72 डॉलर जो अर्ण किया है, उसको पूरा तो मैं लगाई देता हूँ, और मेरे पास लगाने के लिए अभी 20-20 डॉलर लगा सकता था, मतलब 40 डॉलर और लगा सकता था, तो मैंने किया किया, और जो दो लोग मुझे मतलब बाउंस बेक किय अजिए था कि स्टोरी डालेंगे, बस पोश्ट सा, स्टोरी नहीं था, तो मैंने क्या-क्या उनके साथ डील क्लोस किया, यहाँ पे मैं आपको दिखा दूँगा वीडियो रेकॉर्डिंग, तो मैंने उनसे डील क्रोस करने के बाद, और यहाँ पे मैं यह नाम नहीं दिख जो एड है, क्रियेटिव है, वो आपको मैं दिखाता हूँ, तो मैंने क्या-क्या था, यहाँ पे इस में, मतलब पहरी बार है मेरा, मैंसे ज्यादा कुछ experience नहीं है, मैंने क्या-क्या था, यह जो फोटो है, मैंने देखा, स्कैन करके, वो कौन से टाइप की फोटो डालता ह है, वो वाला पेज, उसके इसाफ से मैंने उसका मेंन फोटो है, पहला वाला फोटो है, वो डिजाइन किया, लेकिन खास कुछ मतलब रहा नहीं, मैं मतलब उतना अच्छे से डिजाइन नहीं करका आया, कि उसके जो लोग है, वो लोग उसको ज्यादा like करें, तो इसलिए आप देख सकतो मेरा जो लाइक से करीब देरहजार के करीब लाइक से और उतना ज्यादा नहीं है पेज की अगर बात करो तो उसमें 3,000, 4,000, 10,000, 30,000 तक आ जाता था लेकिन मेरे इसमें नहीं आया वो तो मुझे पता नहीं किसलिए नहीं आया लेकिन ऐसे टाइप का कुछ ह और स्वाइब करता है और स्वाइब काते हो मेरे जो ये जो टीशइर्ट होडी हो है और नीचे लिखा हुआ है लिंक्ऺ एन लिंग बायो तो लोग लिंक किनद बायो में के पर्चिस करने के लिए उसके बाद अगर बात करो दूसरा पेज की जो यहांपे स्कृन शॉट है स्क्रीन डेकोर्डिंग यह वो आपको में दिखा दूंगा तो यहाँ पर आप देख सकतो इसमें मैंने किया किया जो फ्रंट पेज है उसमें मैं थोड़ा अलग सा ट्रिक लगाया फास्ट एंफिरियूस का मैंने यहाँ पर यूस किया और सही स्वाइब लेफ्ट है और इसम तो चलते मेरे लेपटॉप के स्कृर्ण पे और दिखाता हूं तो यहां पर आप देख सकतो कि मैं आ चुका हूं मैंने टी स्प्रिंग के काउंट पर और नीचे जाकर में दिखातो आपको कि टाइम क्या हो रहा है अभी है 21 और यह जो हम लोग ने डील फाइनलाइज किया रहा है इसका मतलब यह है कि आज के टाइम पे एक्टिव जो है यहाँ पे एक्टिव में आज मुझे अभी कोई भी सेल नहीं है तो यह दिखिए यहाँ पे मैंने अनलेटिक्स में गया तो आप देख सकते हो 9 मुझे orders मिल चुका है यहाँ पे यूनिट सोल्ड भी 9 है और 164.18 डॉलर का मुझे profit है और यह पहले कितना था 72 जो हमने शुरू किया था और 72 जो है उसका पूरा मैंने लगा दिया था इसमें और उसी को यूज करके मैंने 164 का मतलब जेनरेट किया वैसे उस 72 डॉलर में एक तो मुझे फाइदा ही नहीं हुआ क्योंकि एक campaign ने तो sale दिया ही नहीं मुझे तो यहाँ पर और नीचे जाते हैं हम लोग और दिखाते हैं यह देखिए मेरा जो पहला sale है वो आया था यहाँ पर पोस्ट करने के बाद ही उसके बाद आया था next day नेक्सट आया थे तीन sale औ मुझे 2 sale आये तो मैं यह तो कह सकता हूँ कि इसमें मतलब यह opportunity बहुत ज्यादा है और नीचे भी आपको में दिखाते हैं तो एक पर व्यूज में जाके दिखाता हूँ देखिए व्यूज उतना ज्यादा नहीं है जब हमें sale आया वो पहले मुझे ज्यादा आया था यह ज टाइम पर व्यूज में ज्यादा आया था लेकिन यहां पर जो व्यूज है वो बिल्कुल मतलब targeted audience का व्यूज है और इस लिए sales ज्यादा आया और थोड़ा नीचे जाता हूँ और यह आपको दिखाता हूँ यह जो मैंने campaign run किया था यह दोनों वाला नीचे वाला तो काई sale आया वस यह है 7 और इसमें है 2 इसको तो मैंने अभी close कर दिया है यह जो पार्ट है यह मैं थोड़े देर बाद शूट कर रहा हूँ लेकिन बाद में उस वीडियो में merge कर दूंगा तो यह मेरा PayPal का account है अभी देखिए available balance 0 है लेकिन अगर नीचे जाता हो में recent activity में view all activity में मैंने क्लिक किया तो आप देख सकते हो टी स्प्रिंग से जो यह पैसा जो आता है वो मैं मुझे आपको दिखाना था तो देख सकते हो आप यहाँ पे मुझे टी स्प्रिंग से मतलब उपर से तो मतलब अभी recent का है मैं थोड़ा नीचे ही जाता हूँ और नीचे जाके आपको दिखा तो मैंने जो पेट किया था लोग들 को यह दिखें नीचे वाला दैन ग्रोयन उसको मैंने पेक किया था 20.70 यूरोज siis उसके बाद यह इसको पे किया था मैंने पतानी कौन सा कारंसी है वो उसमें लेकिन वो 20 डॉलर ही है वो उपर वाले को मैंने फिर से पे किया था 20 डॉलर यह यूरोज में है उसके बाद देखिए जो मुझे मिला है यह 20 वाला तो एक प्रोमोशन है किसी और का वो तो ना तब भी चलेगा 5.34 वाला लेकिन उपर देखें टी स्प्रिंग वाला यह 9.42 14.23 यह मतलब टी स्प्रिंग से पैसा मतलब थोरा टाइम लगता है मतलब स्क्रैच से यह चीज़ किया है और इंडिया में बैटके किया है मुझे लगता ज्यादा वीडियो आपको मिला होगा यूट्यूब में तो अगर अच्छा लगा तो जरूर एक लाइक कर देना इस वीडियो को और शेर कर देना इस वीडियो को अगर आपका कोई फ्रें से वो हमारे पास हो तो ही इसमें दिक्कत है कि इंडिया में सी ओडी चलता है और सी ओडी में यह चीज़ करना बहुत ही ज्यादा मुश्किल है जैसा तो आएंगे बहुत ही कम सेल और उसी में अगर सी ओडी आ गया तब तो कोई फायदा ही नहीं है अगर USA-based या फिर बाहर कि मतलब मुझा है तो मैंने तो यहाँ पर टी स्प्रिंग यूज़ किया इसमें पता नहीं चला कि कहां से exact sale आया है लेकिन लेकिन इसमें मतलब opportunity बहुत ज्यादा है बाहर के audience को हम लोग target करेंगे तो यह था इस वीडियो में आशागर तो वीडियो आपको अच्छा लगा था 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 इस वीडियो एंड च्टे ग्नेक्ट